झांसी में संभागीय खाद्य नियंत्रक नरेंद्र कुमार मोट गल्ला मंडी का निरीक्षण करने पहुँचे। मिली जानकारी के मुताबिक यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के झांसी पहुँचने पर लोगों ने उनसे शिकायत की थी कि खरीद केंद्रों पर गेहूँ की खरीद सही ढंग से नहीं की जा रही है और अवैध रूप से पैसे भी वसूले जा रहे हैं। शिकायत के मद्देनजर डीएफसी ने चार खरीद केंद्रों का निरीक्षण किया। विपणन शाखा, क्रय विक्रय केंद्र, किसान सेवा सहकारी समिति और अमरगढ़ सोसाइटी समेत चारों खरीद केंद्रों का निरीक्षण किया गया। उन्होंने खरीद केंद्र प्रभारियों को तय दाम से ज्यादा पैसे लेने पर कार्रवाई की चेतावनी दी। उन्होंने कहा कि किसानों का उत्पीड़न बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। झांसी के डीएम आंद्रा वामसी ने भोजला मंडी स्थित गेहूँ क्रय केंद्रों का औचक निरीक्षण किया, साथ ही किसानों से भी बातचीत की। इस दौरान नगर आयुक्त अवनीश कुमार राय भी डीएम के साथ मौजूद रहे। डीएम ने कहा कि किसानों को किसी भी हाल में क्रय केंद्रों से लौटाया न जाए और अगर किसानों के पास टोकन नहीं है तो भी उनका गेहूँ खरीदा जाए। दिन का खरीद टारगेट पूरा होने पर उन्होंने किसानों को अगले दिन बुलाकर गेहूँ खरीदने का आदेश दिया। दिन का खरीद टारगेट पूरा होने पर उन्होंने किसानों को अगले दिन बुलाकर गेहूँ खरीदने का आदेश दिया और किसानों का उत्पीड़न होने पर कार्रवाई की चेतावनी दी। डीएम ने कहा कि अगर कोई भी प्रभारी ज्यादा पैसे की मांग करता है तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। निरीक्षण के दौरान रिकॉर्ड न मिलने पर भी डीएम ने नाराजगी जताई। बता दें कि लगातार एफसीआई और आरएफसी के खरीद केंद्रों से शिकायतें मिल रही थी, जिसके बाद डीएम खुद निरीक्षण करने पहुँचे थे। कोरोना काल में देश के अलग-अलग शहरों से तस्वीरें सामने आई हैं और इन तस्वीरों ने सबको हैरान किया है। वहीं अब फिरोजाबाद से भी एक तस्वीर सामने आई है। दरअसल यहाँ अलग-अलग शमशान घाटों पर करीब 1000 अस्थि कलश रखे हुए हैं, लेकिन कोरोना के चलते परिजन अस्थि कलश के विसर्जन की सुध नहीं ले रहे। बात जिले के सबसे बड़े अंतिम संस्कार स्थल स्वर्गाश्रम की करें तो यहाँ भी 250 अस्थि कलश विसर्जन के लिए रखे हुए हैं। स्वर्गाश्रम के संचालकों ने परिजनों से अस्थियाँ ले जाकर विसर्जन करने की अपील की है, लेकिन अगर फिर भी लोग नहीं पहुँचे तो स्वर्गाश्रम की ओर से ही कुछ दिनों बाद अस्थियों का विसर्जन गंगा नदी में कर दिया जाएगा। गाजियाबाद में इंदिरापुरम थाना पुलिस को बड़ी कामयाबी मिली है। एनसीआर में अलग-अलग जगहों में मोबाइल लूट की वारदात को अंजाम देने वाले आठ बदमाशों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। इन आरोपियों के पास से सत्रह मोबाइल बरामद किए गए हैं। इसके अलावा लूट में इस्तेमाल की जाने वाली चार बाइक, स्कूटी और अवैध असलहा भी बरामद किया गया है।
गाजियाबाद के कविनगर थाना इलाके के बमहेटा गांव में मां बेटे की गोली लगने से मौत का मामला सामने आया है। इस घटना से गांव में सनसनी फैल गई। मामले की जानकारी मिलने पर पहुंची पुलिस ने शवों को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और मामले की तफ्तीश शुरू कर दी है। शुरुआती जांच में पता चला है कि मां बेटे के झगड़े के दौरान पहले बेटे नरेंद्र ने मां को गोली मारकर मौत के घाट उतार दिया और फिर आत्महत्या कर ली। बरेली में बहेड़ी के नारायण नगला गांव किनारे किच्छा नदी में डूबे दोनों सगे भाइयों का तीसरे दिन भी पता नहीं चल सका है। दोनों बच्चों की तलाश में पीएसी और गोताखोर लगे हुए हैं। बता दें कि दो दिन पहले कस्बे के मोहल्ला गोदाम और शाहगढ़ के चार बच्चे नदी में नहाने गए थे। इसी दौरान चारों युवक डूबने लगे। चारों युवकों में से साजिद और अयान तो बाहर निकल गए, लेकिन कैफ और सैफ का पता तीन दिन बाद भी नहीं चल सका है। दोनों भाइयों की तलाश में 16 गोताखोर और पीएससी के जवानों की चार टीमें मोटरबोट के साथ लगाई गई हैं। भदोही पुलिस को बड़ी कामयाबी मिली है। पुलिस ने कोतवाली इलाके के जमुंद कसाई टोला में हुए दोहरे हत्याकांड का खुलासा करते हुए आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। जानकारी के मुताबिक आरोपी नौशाद ने चाकू से अपने भाई जमील और भाभी रूबी की हत्या कर दी थी। इस दौरान एक साल का मासूम भी घायल हो गया था, जिसका अस्पताल में इलाज चल रहा है। वारदात को अंजाम देने के बाद आरोपी नौशाद कुरैशी फरार हो गया था, जिसे भदोही कोतवाली पुलिस और क्राइम ब्रांच ने इंदिरा मिल चौराहे के पास से गिरफ्तार कर लिया है। पूछताछ के दौरान आरोपी ने पारिवारिक विवाद के चलते हत्या करने की बात कबूल कर ली है। उन्नाव में जनता ने विकास कार्यों को लेकर विधायक साहब को खूब खरी खोटी सुनाई। मामला सफीपुर विधानसभा का है, जहां से जनता ने बम्बालाल दिवाकर को वोट देकर विजयी बनाया था, लेकिन जब विधायक अपने ही इलाके में पहुंचे तो नाराज जनता ने विधायक को बैठने के लिए कुर्सी तक नहीं दी और विकास कार्य न होने पर खूब खरी खोटी भी सुनाई। महराजगंज के पुरंदरपुर थाना इलाके में कानून से खिलवाड़ करना एक कारोबारी को भारी पड़ गया। बता दें कि 22 मई को एक स्वर्ण कारोबारी ने पुलिस को सोने चांदी और नकदी की लूट की झूठी सूचना दी थी, जिसके बाद पुलिस ने आरोपी के घर से ही लूट के सोने चांदी और नकदी को बरामद कर लिया है और आरोपी के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर उसे गिरफ्तार कर लिया है। कासगंज के सोरो थाना इलाके के एक गांव में पुरानी रंजिश को लेकर मारपीट और छेड़छाड़ का मामला सामने आया था। मामले में कार्रवाई न होने से नाराज भाकियू स्वराज के कार्यकर्ताओं ने कोतवाली का घेराव कर प्रदर्शन किया। मामले की जानकारी मिलते ही सीओ मौके पर पहुंचे और उचित कार्रवाई का आश्वासन दिया, जिसके बाद लोगों ने प्रदर्शन खत्म किया। बता दें कि मामला दो पक्षों में झड़प का है, जिसके बाद रंजिश को लेकर एक पक्ष के लोगों ने घर में घुसकर महिलाओं के साथ छेड़छाड़ और मारपीट की थी।